नमस्कार दोस्तों, Edu Megiks में आप सबका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं Lucent GK RIVISION का पार्ट नंबर टू। अब जैसा कि हमने पार्ट नंबर वन में वेदों के बारे में पढ़ा, पुराणों के बारे में कुछ बेसिक जानकारी देखी। अब हम देखने वाले हैं पुरातत्व संबंधी साक्ष्यों के बारे में। मुख्यतः जो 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 हमें जानकारी मिलती है वो आज हम देखने वाले हैं। उससे पहले हम जान लेते हैं भारतीय पुरा पुरातत्व शास्त्र के जो पितामह हैं, फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी, वो किन्हें कहा गया है? वो कहा गया है सर अलेक्जेंडर कनिंघम को। अगर क्वेश्चन ये आता है कि फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी किसे कहा गया है, तो वो सर अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा गया है। अब उसके बाद में देख लेते हैं चौदह सौ ईसा पूर्व के जो अभिलेख है बोगाज गोई, जिन्हें एशिया माइनर भी कहा जाता है। अगर आपके पास क्वेश्चन आता है बोगाज गोई को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है, तो वो एशिया माइनर के नाम से जाना जाता है। उससे हमें किस किस के बारे में जानकारी मिलती है? वैदिक देवता मित्र, वरुण, इंद्र और नासत्य, जिनको अश्वनी कुमार भी कहा जाता था, उनके बारे में हमें जानकारी मिलती है। अब हम देख लेते हैं सर्वप्रथम भारतवर्ष का जो जिक्र है वो हाथी गुम्फा अभिलेख से मिलता है। भारतवर्ष का जो जिक्र है वो हाथी गुम्फा अभिलेख से मिलता है। अगर आपके पास प्रश्न आता है कि हाथी गुम्फा अभिलेख से हमें किसके बारे में जानकारी मिलती है, तो हमें भारतवर्ष के बारे में जानकारी मिलती है। और हाथी गुम्फा अभिलेख का जो निर्माण है वो किसने करवाया था? कलिंग राजा खारवेल ने करवाया था। मध्य भारत में भागवत धर्म विकसित होने का जो प्रमाण मिलता है वो यवन राजदूत हेलियोडोरस के द्वारा बनाया गया विदिशा का गरुड़ स्तंभ लेख जो है वहाँ से मिलता है कि मध्य भारत में भागवत धर्म जो विकसित हुआ उसका जो प्रमाण है वो गरुड़ स्तंभ लेख से मिलता है। और गरुड़ स्तंभ लेख कहाँ पर स्थित है? ये विदिशा वेसनगर में स्थित है। सर्वप्रथम दुर्भिक्ष की जानकारी देने वाला जो अभिलेख है वो सोहगौरा का अभिलेख है। और इस अभिलेख में संकट काल में उपयोग हेतु खाद्यान्न सुरक्षित रखने का भी उल्लेख है। अगर आपके पास प्रश्न आता है कि संकट काल में उपयोग किया जाने वाला जो खाद्यान्न है वो सुरक्षित रखा जाता, वो कहाँ सुरक्षित रखा जाता था और उसकी सुरक्षित रखने की जो विधि थी उसका जो हमें उल्लेख है वो कहाँ पे मिलता है? वो हमें सोहगौरा के अभिलेख में मिलता है। सर्वप्रथम भारत पर होने वाले हूण आक्रमण, हूणों के द्वारा जो आक्रमण भारत पर किया गया था उसकी जो हमें जानकारी मिलती है वो भीतरी स्तंभ लेख से मिलती है। सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य कहाँ से मिलता है? वो एरण अभिलेख से मिलता है, जिसका निर्माण किसने करवाया था? भानुगुप्त ने करवाया था। अगर आपसे सवाल पूछा जाता है कि एरण अभिलेख का निर्माण किसने करवाया था, वो भानुगुप्त ने करवाया था। और उससे हमें क्या मुख्यतः जानकारी मिलती है? उसे हमें, उससे हमें जानकारी मिलती है सती प्रथा के बारे में। अब सातवाहन राजाओं का पूरा जो इतिहास है उनके अभिलेखों के आधार पर लिखा गया है। अब सातवाहन राजवंश के बारे में जो भी हमें जानकारी मिली है वो केवल अभिलेखों से ही मिली है।
रेशम बुनकर की जो श्रेणियाँ हैं, रेशम बुनकर की जो श्रेणियाँ हैं, उनकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? ये मंदसौर के अभिलेख से मिलती है। मंदसौर एमपी में स्थित है। कश्मीरी नवपाषाणिक पुरा स्थल बुर्जहोम, कश्मीर में एक नवपाषाणिक पुरा स्थल है बुर्जहोम, जहाँ पे हमें गर्तावास, गड्ढा घर की एक घर ऐसा है जो गड्ढे में बना हुआ है, उसके हमें साक्ष्य मिले हैं। और उस घर में उतरने के लिए सीढ़ियों का उपयोग होता था कि उस गड्ढे वाले घर में जाने के लिए सीढ़ियाँ यूज की जाती थी, किसी अन्य उपकरण का यूज नहीं किया जाता था। प्राचीनतम सिक्कों को आहत सिक्के कहा गया है। प्राचीनतम जो पुरा, प्राचीन काल के जो सिक्के हैं उनको क्या कहा गया है? आहत सिक्के। लेकिन प्रश्न आहत सिक्के नहीं पूछा जाएगा, आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि कासार्पण किसे कहा गया है। तो कासार्पण किसे कहा गया है? आहत सिक्कों को ही कहा गया है। जो प्राचीन काल में जो हमारे सिक्के होते थे उन्हीं को ही कासार्पण कहा गया है। आहत सिक्के और कासार्पण एक ही चीज़ है। सर्वप्रथम सिक्कों पर लेख लिखने का कार्य किसने किया था? वो यवन शासकों ने किया था। किसने किया था? यवन शासकों ने। अब यवन शासकों का सिक्कों से बहुत ही इंटरेस्टिंग इतिहास रहा है, वो आगे पढ़ेंगे हम। समुद्रगुप्त की वीणा बना बजाती हुई मुद्रा जो है वो सिक्के के ऊपर उकेरी गई है, इससे उसके संगीत प्रेमी होने का प्रमाण हमें मिलता है। अब सिक्के के ऊपर वीणा बजाती हुई जो फोटो है या जो मुद्रा है वो किसकी है? वो समुद्रगुप्त की है। ये क्वेश्चन अभी एनटीपीसी 2022 में पूछा गया था, जो हमारे सीबीटी टू के एग्ज़ाम हुए थे उसमें। एग्जैक्ट मुझे शिफ्ट याद नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा गया था। अरिकमेडु पुडुचेरी के निकट, पांडिचेरी के निकट अरिकमेडु एक स्थान है, वहाँ से हमें क्या प्राप्त हुए हैं? रोमन सिक्के प्राप्त हुए हैं। एक नोट है वो देख लेते हैं। सबसे पहले भारत के, के संबंध जो बने थे वो बर्मा से बने थे, मलाया से बने थे, कंबोडिया से बने थे और जावा से बने थे। ये जो नाम लिए गए हैं ना, मलाया, कंबोडिया, जावा। अब देखिए जो बर्मा है, बर्मा को वर्तमान में क्या कहते हैं? म्यांमार कहते हैं। मलाया स्वर्णद्वीप, कंबोडिया को कंबोज और जावा को यवद्वीप। पुराने काल में जावा को यवद्वीप, कंबोडिया को कंबोज कहा जाता था और मलाया को स्वर्णद्वीप कहा जाता था। अब हम देखने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण अभिलेख और वो उन अभिलेखों का जो निर्माण है वो किन किन शासकों ने करवाया। अभी मैं अशोक के अभिलेख जो हैं उनके, उनकी वीडियो को अभी नेक्स्ट वीडियो आएगी जो पार्ट थ्री आएगा हमारी इस सीरीज का पार्ट थ्री आएगा, उसमें हम अशोक के अभिलेख के बारे में पढ़ेगा, पढ़ेंगे। इनके साथ में मैंने अशोक के अभिलेख इसलिए नहीं रखे क्योंकि अशोक के अभिलेख बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में उनसे बहुत ही अच्छे से अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो उनको हम अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। ल्यूसेंट में इतना डिटेल में नहीं दिया, दिया गया है, ये एडिशनल जानकारी मैं अपनी तरफ से कलेक्ट करके और बहुत अच्छी सी PDF बना के उसके बारे में मैं आप, आ, उसके बारे में पूरी डिटेल्स जो है मैं आपके टेलीग्राम चैनल पर डाल दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। अभी जो कुछ इंपॉर्टेंट जिनके बारे में सिर्फ नाम पूछा जाता है, उनसे रिलेटेड जो शासक पूछे जाते हैं उनके बारे में आज हम पढ़ लेते हैं।
चलिए शुरू करते हैं फिर। हाथी गुम्फा अभिलेख, अभी जैसा मैंने अभी बताया था हाथी गुम्फा अभिलेख है, उनसे हमें किसके बारे में जानकारी मिलती है? भारतवर्ष के बारे में जानकारी मिलती है। और उसका निर्माण किसने करवाया था? कलिंग राजा खारवेल ने करवाया था। जूनागढ़ के जो अभिलेख है वो उनका निर्माण किसने करवाया था? रुद्रदमन ने करवाया था। नासिक के जो अभिलेख है उनका निर्माण किसने करवाया था? गौतमी बलश्री ने करवाया था। प्रयाग स्तंभ लेख का निर्माण किसने करवाया था? समुद्रगुप्त ने करवाया था। एहोल के अभिलेख जो है उनका निर्माण किसने करवाया था? पुलकेशिन द्वितीय ने करवाया था। एहोल को मंदिरों की नगरी भी कहा जाता है। मंदसौर के अभिलेख का निर्माण किसने करवाया था? मालवा नरेश यशोवर्मन ने करवाया था। ग्वालियर के जो अभिलेख है उनका निर्माण किसने करवाया था? प्रतिहार नरेश भोज ने करवाया था। भीतरी एवं जूनागढ़ अभिलेख जो है उनका निर्माण किसने करवाया था? वो स्कंदगुप्त ने करवाया था। देवपाड़ा के अभिलेख जो है उनका निर्माण किसने करवाया था? बंगाल शासक विजय सेन ने करवाया था। इनको आप एक से दो बार, दो तीन बार एक बार रिवाइज कर लीजिए, उसके बाद आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये बैठ जाएंगे। जब भी आप ऑप्शन देखेंगे आप सही टिक करके आएंगे। उसके लिए आपको रटने की, इसकी ट्रिक बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप दो तीन बार पढ़िए इनको, दो तीन बार रिवीजन करिए। PDF आपके टेलीग्राम चैनल के ऊपर उपलब्ध है, उसको दो तीन बार पढ़िए, आपको अच्छे से याद हो जाएंगे। ट्रिक के चक्कर में मत पढ़िए। बाकी जो जियोग्राफी है ना, जियोग्राफी, उसमें मैं आपको ट्रिक्स बताऊंगा नदियों से रिलेटेड, लेकिन हिस्ट्री में बहुत ही डीप में क्वेश्चंस आ रहे हैं। ट्रिक बेस्ड क्वेश्चन जो है अब वो नहीं पूछ रहा है TCS। तो मेरा मानना ये है कि आप डिटेल स्टडी कीजिए ताकि आपसे कोई भी क्वेश्चन ना छूटे। अभिलेखों का जो अध्ययन है उसे क्या कहा जाता है? वो एपिग्राफी कहा जाता है। उत्तर भारत के मंदिरों की कला की शैली कौन सी है? नागर शैली है। दक्षिण भारत के मंदिरों की शैली कौन सी है? द्रविड़ शैली है। दक्षिणापथ के मंदिरों का जो निर्माण है नागर और द्रविड़ दोनों शैलियों में हुआ है और इस शैली को कौन सी शैली कहा गया है? वेसर शैली। अब देखिए जो नॉर्थ इंडिया है हमारा, उसके अंदर जो मंदिर बने हुए हैं वो कौन सी शैली के बने हुए हैं? वो नागर शैली के बने हुए हैं। और जो हमारा साउथ इंडिया है उसके अंदर जो मंदिर बने हुए हैं वो द्रविड़ शैली के बने हुए हैं। लेकिन जो हमारा दक्षिणापथ, जो आप ऐसे मान के चलो मध्य इंडिया, मध्य भारत या मध्य भारत से या थोड़ा सा मध्य दक्षिणी भारत जो है उसके अंदर जो मंदिर बने हुए हैं वो नागर और द्रविड़ दोनों शैलियों के मंदिर बने हुए हैं। और इस शैली को कौन सा कहा गया है? वेसर शैली कहा गया है। अब जो पंचायतन शैली है ना उसके बारे में पूछा जाने लगा है। बहुत सारे प्रश्न, बहुत सारे एग्जाम्स ऐसे रहे हैं जिनमें पंचायतन शैली के बारे में पूछते हैं। पंचायतन शब्द मंदिर, ये मंदिर रचना शैली से संबंधित है कि मंदिरों का निर्माण किस तरीके से हुआ है, मंदिरों के निर्माण के ऊपर आधारित है ये शैली। पंचायतन शैली का मंदिर किसी मंदिर को तब कहा जा सकता है कि जो मुख्य मंदिर है वो तो बीच में है, ठीक है, और उसके चारों तरफ सहायक मंदिर भी बनाए गए हैं।
और ऐसा जो मंदिर बना हुआ है, उसको कहा जाता है कि ये पंचायतन शैली के तहत बना हुआ मंदिर है। अब इन मंदिरों के कुछ उदाहरण देख लेते हैं। कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो में स्थित है, ब्रह्मेश्वर मंदिर ये भुवनेश्वर में स्थित है, लक्ष्मण मंदिर खजुराहो में स्थित है, लिंगराज मंदिर ये भुवनेश्वर में स्थित है, दशावतार मंदिर ये देवगढ़ यूपी में स्थित है, गोंडेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है, ये महाराष्ट्र में स्थित है। अब आप कमेंट में मुझे ये चीज़ बताइए कि ये जितने भी पंचायतन शैली के मंदिर है, इनका निर्माण किन किन शासकों ने करवाया। अशोक के अभिलेख के बारे में जो पार्ट थ्री आएगा उसको देखने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जल्द से जल्द नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और इसमें जो भी इम्प्रूवमेंट मैं कर सकता हूं, आपकी तरफ से कोई सजेशंस हो आप कमेंट में मुझे बताइए और हो सके जितना उतना शेयर कीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।